तो आज हम करने वाले हैं क्लास एर्ट का ही चैप्टर नमबर एट जन जागरण एवं सामाजिक सुधार हितु राज किया प्रयास तो चलिए हमने चैप्टर पढ़ लिया था अब हम इसके कुश्चन आंसर करेंगे तो ध्यान से कुश्चन देखना है आपको सुनना है और इनका आंसर देने की कोशिश करना है जिनोंने भी चैप्टर पढ़ लिया है और जिनोंने नहीं पढ़ा है प्लेइलिस्ट में जाकर देखिएगा सभी चैप्टर जो है वहाँ पर पढ़ाला है गए हैं 6th क्लास, 7th क् तो question देखिए question 1 भूदान आंदोलन की सुरुवात किसने की तो यह सुरुवात की थी बिनोवा भावे ने 18 अप्रेल 1951 को तिलंगाना के तिरुचपल्दी गाउं में ठीक है नेक्स्ट देखिए भूदान आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था इसका उद्देश्य था जमीनी स्वामित्व की विसमता को दूर करना ठीक है और एक जमीन का टुकड़ा जो है वो हर व्यक्ति को हर अमीर व्यक्ति को देना टुकड़ा दान में तो यह परंप्रा ज जिससे की जमीनी स्वामित्व की जो विसमताएं हैं उन्हें दूर किया जा सके। आजादी के समय राजी स्थान की कितनी प्रतिशत जनसंख्या क्रसी पर निर्वर थी। जादा ओध्योगिक विकास नहीं हुआ था ओध्योगों का विकास नहीं होने के कारण लोगों को वहां रोजगार भी नहीं मिल पाया तो अधिकतर जनसंख्या जो थी वो क्रशी पर निर्भर थी राज्य सरकार ने ग्राम दान अधिनियम कब पारित किया राज्य सरकार ने ग्राम दान अधिनियम कब पारित किया तो 1971 इस्वी में प्रारंब किया था नेक्स्ट देखिए समविधान के किस अनुछेद के अनुसार छुआ छूत या असप्रश्यता एक दंडनिय अपराद है तो यहां पर अनुछेद सत्रा के अनुसार छूआ छूत जो है क्या है एक दंडनिय अपराद है नेक्स्ट देखिए असप्रश्यता उन्मूलन के लिए इसे जड़ से उखाडने के लिए छूआ छूत जैसी जो यह चीज है इसको जड़ से उखाडने के लिए भारत सकार ने नागरिकों के लिए जो अधिनियम लागू किया वह है 1955 में किया नागरिक अधिकार संरक्षन अधिनियम ठीक है तो नागरिकों का यह अधिकार है कि उन्हें जो है इस चीज़ से बिलकुल वंचित ना रखा जाए कहीं भी सारजनिक स्थल पर भी उनके साथ वैसा ही विवहार होना चाहिए जैसे की बागी लोगों का होता है तो जो निम्नवर्ग के लोग हैं उनके साथ छुआ छूद जैसी जो बीमारी है वो बिलकुल ना रखी जाए इसके लिए असप्रश्यता उन्मूलन जो है अधनियम भारत सरकार ने नागरिकों के लिए 1955 में लागू किया सन 1951 में राजिस्थान में महिला साक्षर्ता कितनी थी तो 1951 के समय में महिला साक्षर्ता बहुत कम थी 2.5 प्रतिशत सन 2011 के आख्णों के अनुसार राजिस्थान में महिला साक्षर्ता दर कितनी रही तो 2011 के अनुसार 52.1 प्रतिशत रही जहां 1951 में ये बहुत कम थी राजिय महिला आयो का गठन कब किया गया तो राजिय सरकार के द्वारा महिलाओं के ससकती करण के लिए बहुत सारी कोशिशें की गई प्रयास किये गए तो वहीं राज्य महला आयोक का गठन किया गया, जिससे कि महलाओं के साथ जो भी विवहार होता है उसकी जांच हो सके, महलाओं के प्रति जो भेदवाव है उनको दूर किया जा सके तो महला आयोक का गठन 15 मई 1999 को राजिस्तर पर किया गया अगला देखिए question 11 है राज्य महिला आयोक के अध्यक्ष का कारेकल कितना होता है तो राज्य महिला आयोक का जो एक अध्यक्ष होता है और तीन सदस्य होते हैं तो यहाँ अध्यक्ष का कारेकल होता है तीन वर्ष का पिर देखे महला घरेलू हिंसा अधिनियम कब बनाया गया तो जो महलाएं जिनको घरे में रहकर उनको प्रतारित किया जाता रहा हो या उनके साथ कोई भी हिंसा की गई हो तो इसके लिए महलाओं के संरक्षन के लिए उन्हें तुरंत राहत देने के उदेश से भारश सरकार ने 2005 में महिला घरेलू हिंसा अधिनियम पारित किया बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की सुरुवात कब की गई तो हमने योजनाओं में पढ़ा था महिला ससक्ती करण के लिए महिलाओं के हित के लिए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ ये एक योजना आई ठीक है तो इसकी सुरुवात जो है वो की गई 2015 में हिंदू उत्रादिकार दत्तक ग्रहन एवं सनरक्षन अधिनियम कब बना तो महिला सशक्तिकरण के लिए बहुत सारे कानून जो है वो भी बनाए गई हिंदू उत्रादिकार दत्तक ग्रहन एवं सनरक्षन अधिनियम ये बना 1956 में और इसका संसोधन जो है वो 2005 में किया गया फिर देखें कोश्यन 15 है दहेज निशेद अधिनियम कब पारित किया गया तो ये भी महलाओं के लिए ही था 1961 इसवी में दहेज निशेद अधिनियम जो है वो पारित किया गया तो इसके लिए भी कानून आया, जो भी दहेज मांगड़े वाले हैं, तो उनके लिए यह अधिन्यम आया 1961 में, ठीके, दहेज लेना और देना दोनों ही कानूनन अपराद है बाल विवा निशेद अधनियम कब बना चोटी उम्र में ही जो बालक बालिकों का विवा हो जाता है तो वो ना हो तो इसके लिए जो अधनियम बनाया गया 1925 इस्वी में उसके बाद इसमें दो बार संसोधन हुआ 1986 में और दूसरा 2006 में ठीक है तो आज हम यहीं तक करेंगे हमने 16 कोशन किये हैं जिसमें बहुत इंपोर्टेंट जो है हिंदू उत्रादिकार दत्तक ग्रहन संद्रक्षन अधनियम 1956 दहेज निशेद अधनियम 1961 बाल विवा निशेद अधनियम 1955 महिला घरेलू हिंसा अधनियम 2005 तो यह महिलाओं से सम्मंद जो थे यहां पर कुछ अधनियम आए राज्य सरकार की तरफ से जो है वो प्रयास किये गए एक तो आप यह याद रखेंगे दूसरा इंपोर्टेंट कोशन हमने याद किया कि सबसे पहले भूदान आंदोलन उसकी सुरुआज जो है वो किस ने की थी विनोवा भावेने की ठीक है भारत के संदर्व में अगर आएगा कुशन तो आप याद रखना तिलंगाना का चोटा सा गाओं है तिरुचपल्डी वहां से स्टार्ट किया विनोवा भावेने 1951 में और यदि राजिस्थान की बात आती है तो नागोर से प्राणम हुआ ठीक है तो चलिए आज ह थैंक यू